दोस्तों, जब आप english बोलते हो तो क्या vocab आपकी समस्या बनती है? क्या आपको वोकैब्स याद नहीं रहती हैं? या फिर जब आप english बोल रहे होते हैं तो आपको सोच सोच करके बोलना पड़ता है? यदि इसका जवाब हाँ है तो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ vocab का समाधान। इसके अंदर हम सीखेंगे वोकैब्स को बहुत ही ईजी तरीके से, चाहे आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में इनको यूज़ करें, चाहे आप अपनी स्पोकन में आप इनको यूज़ करें, दोनों में ही vocab का बहुत बड़ा रोल रहता है। तो चलिए इस वीडियो में सीख लेते हैं वोकैब्स को एक ईजी ट्रिक से, एक कविता से, एक कहानी के माध्यम से हम इनको सीखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। Hey everyone, you are watching theruralfight with Som sir. So आज मैं एक कहानी के थ्रू आपको vocab, अ, सिखाने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अ, कल मैं मार्केट में गया, गया कल मैं मार्केट में गया तो वहाँ मैंने एक लड़के को वॉन्डरिंग करते हुए देखा। वॉन्डरिंग करते हुए देखा। वॉन्डरिंग मीन्स होता है walk aimlessly. Walk aimlessly. Walk aimlessly मतलब बिना किसी पर्पज के घूमना। जैसे कई लोगों के पास इतना टाइम होता है कि वो, आ, टाइम पास नहीं होता तो वो घूमने लग जाते हैं, इधर उधर घूमते रहते हैं, जिनको हम बोलते हैं आवारा घूमना। तो वॉन्डरिंग आप याद रखना कि मैंने एक लड़के को वॉन्डरिंग करते हुए देखा, आवारा घूमते हुए देखा। तो मैं उसके पास गया और उससे बातें की। जब मैं उससे बातें कर रहा था तो मुझे पता चला कि वो बहुत ही एमिकेबल बंदा है। एमिकेबल मतलब सोशल जिसे हम कह सकते हैं, एक मिलनसार जिसे कह सकते हैं। जब आप किसी से बातें करते हो तो बा-, बातों से पता चल जाता है कि ये बंदा आपसे मिलनसार है नहीं है, आपसे, अ, घुल मिल करके बातें करता है। तो मैंने उससे बातें की तो वो बहुत ही एमिकेबल लगा मुझे। एमिकेबल मतलब सोशल, या इसे हम कह सकते हैं मिलनसार, ठीक है। तो मैं जब उससे बातें कर रहा था तो बातें कर-, करते करते मुझे लगा कि वो बंदा किसी न किसी बात से हेजिटेट लग रहा था, फ्रस्ट्रेट लग रहा था मुझे, कि लग रहा था कि उसके चेहरे पे डिसपॉइंटमेंट थी। डिसपॉइंटमेंट हम बोलते हैं निराशा, उसके चेहरे पर निराशा थी और फ्रस्ट्रेट सा लग रहा था, ऐसे लग रहा था जैसे किसी ना किसी बात से परेशान है। तो डिसपॉइंटमेंट का मतलब निराशा और, अ, फ्रस्ट्रेट का मतलब इरिटेट। इरिटेट और फ्रस्ट्रेट दोनों, अ, सिमिलर वर्ड हैं। तो मुझे वो इरिटेटेड सा लग रहा था, फ्रस्ट्रेट सा लग रहा था, मतलब परेशान सा लग रहा था। तो मैंने उससे उसका, उसकी फ्रस्ट्रेशन का रीज़न पूछना चाहा। फ्रस्ट्रेशन मतलब उसकी निराशा या उसकी जो वो परेशानी थी, उसका मैंने उससे रीज़न पूछना चाहा कि वाई आर यू फ्रस्ट्रेटेड, आप परेशान क्यों हो। तो उसने मुझे बताया कि कल मैं, मेरी और मेरे दोस्त की अननोइंगली एक बात पे डिस्प्यूट हो गया। कल मेरा और मेरे दोस्त का अननोइंगली किसी बात पे डिस्प्यूट हो गया। तो यहाँ दो वर्ड आपके सामने आए हैं, अननोइंगली। अननोइंगली नो मीन्स होता है जानना और अननोइंगली होता है बिना किसी कारण के, या फिर हम कह सकते हैं अनजाने में।
अनजाने को हम बोलते हैं अननोइंगली, और अननोइंगली को हम इंग्लिश में देखें, सिनोनिम्स देखें तो इसे हम अनइंटेंशनली भी बोलते हैं, जैसे गैर इरादतन बोलते हैं हिंदी के अंदर, और अननोइंगली मतलब जाने अनजाने में। तो जाने अनजाने में कोई बात हो जाती है तो उसे हम अननोइंगली कहते हैं। और डिस्प्यूट, डिस्प्यूट का मतलब होता है झगड़ा होना, तो हमारा अननोइंगली क्या हो गया, डिस्प्यूट हो गया, ठीक है। तो वो लड़का बोला कि मैंने उसको अननोइंगली बहुत भला, भला बुरा कह दिया और जिससे हमारा झगड़ा हो गया। अब मुझे इस बात का रिपेंटेंस है, अब मुझे इस बात का क्या है, रिपेंटेंस है। रिपेंटेंस, तो रिपेंटेंस मीन्स होता है पछतावा। जब आपको ये चीज़ गलत करते हो तो आपको लगता है कि मैंने गलत किया है, तो उसका क्या होता है, हमें रिपेंटेंस होता है। तो उसने कहा कि अब आप मुझे सजेस्ट करो कि मुझे अब क्या करना चाहिए, मैंने मेरे दोस्त के साथ गलत किया है, ठीक है, तो आप मुझे सजेस्ट करो। सजेस्ट करना मतलब सुझाव देना कि आप मुझे बताओ कि मैं क्या कर सकता हूँ, व्हाट टू डू, तो मैं क्या करूँ। तो मैंने कहा कि जब आपको पता है, you know very well, कि आपको पता है अच्छे से कि आपने गलत किया है, तो आप अपनी गलती मान लो, यानी कि आप कन्फेस कर लो। कन्फेस करना अपनी गलती मानना, जो आपके ऊपर आरोप हैं, जो आपके ऊपर दोष लगाए गए हैं और वो एक्चुअल में सही हैं, तो आपको लगता है कि मैंने ये चीज़ गलत की है, तो उस चीज़ को हम क्या करते हैं, कन्फेस करते हैं। कन्फेस करना मतलब दोष को मान लेना या फिर गलती मान लेना। तो आप अपनी कन्फेस कर लो, तो कन्फेस को हम बोलेंगे गलती मान लेना। आप अपना कन्फेस कर लो और उसे सॉरी बोल दो। उसने कहा यू आर अमेजिंग पर्सन, आप बहुत ही कमाल के व्यक्ति हो। अमेजिंग मतलब कमाल के, आश्चर्यचकित, ठीक है, तो आप बहुत ही कमाल के व्यक्ति हो, आपने मेरी प्रॉब्लम को दो मिनट में सॉर्ट आउट कर दिया। तो आपने मेरी प्रॉब्लम को क्या किया, सॉर्ट आउट किया। सॉर्ट आउट का मतलब सुलझाना, सॉर्ट आउट मीन्स सुलझाना, ठीक है। तो उसने कहा कि आप बहुत ही अमेजिंग पर्सन हो, बहुत कमाल के व्यक्ति हो, आपने मेरी प्रॉब्लम को दो मिनट में सॉर्ट आउट कर दिया। तो सॉर्ट आउट मतलब सुलझा दिया या हल कर दिया या सोल्व कर दिया। मैंने उसे कहा हैप्पी टू हेल्प यू, मुझे आपकी सहायता करके खुशी हुई। यहाँ पे आप जब आपकी कोई प्रशंसा करता है या फिर जिस वे में प्रशंसा करता है तो आप वहाँ पे थैंक्स भी कह सकते हैं, थैंक यू भी कह सकते हैं, यू वेलकम भी कह सकते हैं, आप बहुत सारे वेज कह सकते हो। मैंने इसके लिए थैंक यू के क्या क्या रिप्लाई करें, इसके लिए पर्टिकुलर वीडियो बनाई हुई है, उस, उसको आप अपने मेरे चैनल पे आप देख सकते हैं। तो मैंने उसको कहा हैप्पी टू हेल्प यू, आपकी सहायता करके मुझे खुशी हुई, और मैं अपने घर की तरफ चला आया, वो अपने घर की तरफ चला गया। तो ये थी एक छोटी सी कहानी जिसके अंदर मैंने इंग्लिश के वर्ड्स का सही से यूज़ भी बताया, और इंग्लिश हिंदी जब बोलते हैं तो उसके अंदर आप इंग्लिश के वर्ड्स को कैसे यूज़ कर सकते हो, इंग्लिश वोकैब्स को कैसे यूज़ कर सकते हो, कैसे लर्न कर सकते हो, ये आपने इस वीडियो में सीखा। यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी और ये वोकैब्स आपको याद हो गई हैं तो आप मुझे कमेंट करना मत भूलना। तो see you in the next video, by the time take care, be happy, keep smiling, thank you.